So traders, आज का हमारा टॉपिक है what went wrong yesterday. कल आपने वीडियो देखा 5250 रुपीस का, आज मेरा लाइक कल के दिन पे लॉस हुआ था Intraday trading में। तो जनरली क्या होता है कि जैसे आप लोग ट्रेड करते हो, Intraday trading करते हो या कोई भी ट्रेड सेटअप से ट्रेड करते हो, तो लॉस होने के बाद सबसे पहली चीज़ मार्केट से भिड़ना चालू कर देते हो। उसके बाद क्या करते हो, मार्केट को कोसते रहते हो, मार्केट को गालियाँ देते हो कि मार्केट से पैसा नहीं कमाया जा सकता, सब कुछ फ्रॉड है, ये है वो है। सब पे हम लोग अपना इंजाम सब लाइक अपने अंदर को छोड़ के बाकी सब पे जो भी है दुनिया में सब के ऊपर हम ब्लेम करते हैं। खुद को हम एक मिनट के लिए भी ब्लेम नहीं करते हैं और सोचते हैं कि इसमें कुछ गलती हमारी भी हो सकती है तो क्या गलतियां हो सकती है। देखिए, आज जैसे कि कल मैंने अनाउंस किया था कि आज मैं ट्रेडिंग नहीं करूंगा, तो आज मैंने ट्रेडिंग नहीं की। हम लोग अपने अकाउंट भी हम लोग जाके देखेंगे कि कौन लाइक जो अकाउंट है मेरा मेन अकाउंट ट्रेडिंग का, वो भी चेक करेंगे कि ट्रेडिंग हुई है उसमें नहीं हुई है। तो ये लाइक आप समझ सकते हो कि ये वीडियो कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि कल मेरा लॉस क्यों हो गया। Like I don't want to give any justification because वो मेरा पैसा है, कमाता हूं तो मेरे जेब में आता है, गवाया है तो मेरे जेब से गया है। Okay, so nobody wants my justification and neither I am interested to give any kind of justification. ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि लॉस करने के बाद क्या हम अपनी मिस्टेक्स के ऊपर काम करते हैं जो कि दोबारा ना हो सके। अगर ये वीडियो होगी आज VP financial YouTube channel पे, अगर आप ये वीडियो देखोगे, जिस दिन आपका लॉस होता है उस दिन आप ये वीडियो आके देखोगे तो एक आपको अंदर से अवेयरनेस आएगी, एक लाइक आपका पॉजिटिव एटीट्यूड होगा टुवर्ड्स your trading. Like आप साइकोलॉजी, जब लॉस हो गया, जिस दिन लॉस हो गया कि हमको एग्जैक्टली करना क्या है, ओके, अपने मिस्टेक्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है। सो इस वीडियो में हम लोग उस चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि जो मेरा कल की जो मेरी गलतियां थी, कल के आपने वीडियो में देखा लॉस हो गया, ओके, आपको मैंने छोटी सी एक्सप्लेनेशन बता दी कि लॉस हो गया और that's it, video and हो गया। बट ये वीडियो में हम लोग ध्यान से देखेंगे और समझेंगे जो मैंने कल लाइक आफ्टरनून के बाद और आज आफ्टरनून तक जो मैंने एनालाइज किया कि कहाँ मैं गलत गया, क्या मिस्टेक्स हो गई थी, क्या वो पिलर्स थे जिसकी वजह से लाइक जो कारण थे जिसकी वजह से मेरा लॉस हो गया, कहाँ मैं गलत था, एवरीथिंग is included. Okay, तो सबको लाइक 100 रीजंस नहीं है, कुल मिला के 4 रीजंस हैं जिसके वजह से मेरा ट्रेड सेटअप फेल हो गया और मैंने कल के दिन पर लॉस किया। देख लेते हैं क्या मिस्टेक्स थी। सबसे पहले और सबसे बड़ी मिस्टेक हम इसको कंसीडर करेंगे, it was a force entry. आप वीडियो कल की रिवाइंड करके जाके देखिए, 2 बार 3 बार उठा के देखिए। मैंने ट्रेडिंग अपनी ऑलमोस्ट रिसर्च करना फर्स्ट जो पार्ट बनता है, जिसको फर्स्ट पार्ट बोलता हूँ मैं, इंट्रोडक्टरी पार्ट, पार्ट 1 आप देखोगे अराउंड 12:30 बजे के आसपास था। उसके बाद जब नेक्स्ट जब ट्रेड हुआ, मेरा फर्स्ट जब ट्रेड हुआ 2:05 में मेरा ट्रेड हुआ। अब 2 बजे के बाद अगर मैं ट्रेड करता हूं that too on expiry day, that too on index, तो it is clear कि बॉस यहां पर बड़े ट्रैप्स बनने के चांसेस है। और मैं आप वीडियो जाके सुनोगे तो मैं ये बोल भी रहा हूं, and on the very next few seconds I have taken the trade. So यहां पर क्या हुआ, it was a clear force entry. देखिए ट्रेडर्स, अब अगर मैं खुद को लाइक अगर आप मुझे ऐसे कंसीडर करोगे तो मेरे ट्रेड्स, सेटअप, यूट्यूब चैनल, ये सब मेरे ऊपर जिम्मेदारी है, प्रेशर है। आज भी काफी सारे व्हाट्सएप आते हैं मुझे दिन में कि सर thank you, आपके बहुत अच्छे नॉलेज के कारण जो फ्रीली आपने यूट्यूब पे डाला वो उससे मुझे काफ़ी फ़ायदा हो रहा है और मैं मोमेंटम पिक कर रहा हूँ और मैं मार्केट के टूवर्ड्स एक पॉजिटिव अप्रोच से बढ़ रहा हूँ। सो ये एक जिम्मेदारी वाला फैक्टर आ जाता है आपके ऊपर। आपको इतने, हालांकि मेरी यूट्यूब फैमिली इतनी भी बड़ी नहीं कि मेरे को इतना प्रेशर होना चाहिए, बट आपको ऑब्जर्व, लाइक मुझे ऑब्जर्व किया जा रहा है कीनली, मुझे समझा जा रहा है मेरे चीज़ों को, मेरे मेथड्स को, मेरी साइकोलॉजी को, तो एक वो कहीं ना कहीं एक प्रेशर बिल्डअप हो जाता है कि बॉस आपको वीडियो डिलीवर करना ही है। अगर आप ध्यान से सोचोगे, समझोगे, 2 बजे के बाद एक्सपायरी वाले दिन पे आप कोई भी दिन उठा लो, पीछे के जितने थर्सडे आपको चेक करने हैं, 2 बजे के बाद थोड़ा time, half an hour to 45 minutes थोड़ा प्रीमियम मीटिंग प्रोसेस चलता है, उसके बाद एक डायरेक्शन में जाता है, उसके बाद 3 बजे फाइनली ऑल कॉल और पुट जहां पर भी बड़े लोगों की पोजीशंस होती है वहां से स्क्वायर ऑफ होता है। तो सबसे बड़ी मेरी मिस्टेक ये थी कि कल मैंने फोर्सफुली एंट्री की। हाँ, मैं अगर इंडिविजुअल ट्रेडर होता, मुझे कोई फॉलो नहीं करता, मैं अपने अलग से अपनी स्क्रीन होती और लाइक एक इंडिविजुअल ट्रेडर जैसे आप हो, आपको कोई जज नहीं कर रहा, आपको कोई नहीं देख रहा है, सो हो सकता है कि अगर मैं आपके जगह होता तो मैं ट्रेड नहीं लेता। So first the biggest mistake was force entry. कोई सेंस नहीं बनता था मुझे, जब इनर फीलिंग मेरी बोल रही थी कि बॉस ये साइडवेज मार्केट है, और मैंने ये वीडियो में मेंशन भी किया, तो उसके बाद मैंने ये गलती की कि ये that was a force entry. आप समझ सकते हो कि ये मेरे ऊपर प्रेशर आ गया कि मुझे वीडियो बनाना है and I have to take any kind of entry, any damn entry. जो जर्नल रिटेल ट्रेडर्स लाइक उनके ऊपर प्रेशर नहीं होता, उनको सिर्फ चस्का होता है कि ट्रेड करना है। मेरा चस्का नहीं था, मेरे ऊपर प्रेशर था कि मुझे वीडियो बनाना है एंड it's already 2:05, 2:10 बज चुके हैं, अब मैं कब ट्रेड लूंगा, कब उसका मोमेंटम होगा, मैं क्या रिकॉर्ड करूंगा, इतना मुझे प्रेशर था वो, और वो प्रेशर ने मुझे एंट्री लेने पे मजबूर कर दिया। So that was my biggest mistake. I am not going to repeat that mistake in my entire career. उसके बाद सेकंड, Late entry. अब लेट एंट्री का मतलब क्या है, आइए चलिए चार्ट्स पे देख लेते हैं। ऑलराइट, सो देखिए ये कल का चार्ट है हमारा निफ्टी का 1 मिनट पे हमने 2 लॉट शॉर्ट किए हुए थे, ठीक है। क्या एंट्री थी, क्या इसके पीछे का लॉजिक क्या था, हमने 2:05 पे ट्रेड लिया हुआ था। तो देखिए ट्रेडर्स, ये ऑलमोस्ट मैंने एक्सेप्ट किया हुआ था, like this was the breakdown, like this, ये ब्रेकडाउन था हमारा और मेरी एंट्री आइडली यहाँ होनी चाहिए थी। अब यहाँ पर अगर हम लो देखते हैं तो 833 और यहाँ पर हम लोग मेरी एंट्री हो गई ये लेवल पे। सो ऑलमोस्ट 8 to 9 points मेरी एंट्री लेट हो गई यहाँ पर। अब आप बोलोगे कि सर एंट्री तो लेट होती ही है, आप कभी कभार लेट ले लेते हो। तो ट्रेडर्स डेफिनेटली मैं कभी कभार लेट एंट्री लेता हूं, बट अगर हम लोग यहां पर देखते हैं, देखिए ये जोन, तो ये ऑलमोस्ट हमारे टारगेट जोन पे मैंने एंट्री ले ली है, जो सबसे बड़ी मिस्टेक थी। और 2 लॉट के हिसाब से ट्रेडिंग किया हुआ था, वो सबसे बड़ी मिस्टेक थी। एक तो हम वॉलेटाइल मार्केट में थे, दूसरी मैंने एंट्री लाइक 2 बजे के बाद इंडेक्स में ट्रेड कर रहा हूं, थर्ड मेरे से मिस्टेक हो गई, मैंने एंट्री भी लेट ले ली। तो ये तीनों मिला के बड़ा डिजास्टर हो गया मेरे लिए। लाइक बहुत इजीली यहाँ पर आप देखोगे मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस ये लेवल पे हिट हो गया, जो कि आइडियली स्टॉप लॉस होना चाहिए था और मेरा हिट हो गया, ठीक है। ये थी मेरी मिस्टेक नंबर 2, मैंने एंट्री 8 से 9 पॉइंट कम से कम मैंने लेट एंट्री ली है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 की। सो पॉइंट नंबर 3 है पुअर मनी मैनेजमेंट। अब पुअर मनी मैनेजमेंट कैसे हो गया, इसके लिए हमको अगेन फिर चार्ट पे जाना पड़ेगा, मनी मैनेजमेंट वहां से समझ में आएगा कि एग्जैक्टली क्या गलत है उसमें। तो देखिए ट्रेडर्स, पुअर मनी मैनेजमेंट, अब अगर मैं ये लेवल पे शॉर्ट कर रहा हूं और मेरा आइडली स्टॉप लॉस ये है, तो मुझे वो टाइम पे एंट्री लेने के टाइम पे कैलकुलेट करना चाहिए था। देखिए प्रेशर में ट्रेड ले लिया, ट्रेड लेने के बाद लेट एंट्री ले ली, लेट एंट्री के बाद मुझे इतना भी समय नहीं मिला, लाइक मेरा माइंड वर्कआउट नहीं कर रहा था कि मुझे ये कैलकुलेट करना चाहिए था एग्जैक्टली मेरा लॉस कितना होगा। हाँ, मैं 4000 4500 के आसपास में बोल रहा हूँ, बट एक्चुअल में जब मेरा स्टॉप लॉस लगा तो 5250 रुपीज, जो मेरे रिस्क एपेटाइट के हिसाब से थोड़ा सा इंक्रीज हो गया। आज का दिन मुझे उसके कारण मुझे स्किप करना पड़ा आज का ट्रेडिंग सेशन। क्यों? क्योंकि मेरा रिस्क एपेटाइट इंक्रीज हो गया, तो मनी मैनेजमेंट मेरा यहाँ पर एज ऑफ पुअर हो गया। मैं फोर्स करता हूँ, मेरे स्टूडेंट्स को फोर्स करता हूँ कि बहुत आपको मनी मैनेजमेंट स्ट्रांग रखना चाहिए। बट आप देखिए शुरुआत कहाँ से हुई, शुरुआत हुई फोर्सफुली एंट्री से। फोर्सफुली एंट्री लेने के बाद मेरी एंट्री हो गई लेट। लेट एंट्री होने के बाद मनी मैनेजमेंट पे मेरा इफेक्ट हो गया। अब मनी मैनेजमेंट पे इफेक्ट होने के साथ साथ जो चौथा डिजास्टर पॉइंट ये था कि मेरा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी बहुत ही गलत बैठ गया। अब मैं ऑलमोस्ट टारगेट के नियर बाय एंट्री कर रहा हूं, तो इतना बड़ा स्टॉप लॉस, इतना छोटा टारगेट, तो बहुत ही कम, लाइक ये सपोर्ट जोन से क्लियर था, यहाँ से ऊपर, यहाँ से ऊपर, यहाँ से क्लियर ऊपर चला गया। So that was my mistake, I need to understand. हमको ये समझना पड़ेगा, ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सपोर्ट लेवल्स, रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट होती है और मार्केट ने, निफ्टी ने उसी लेवल को रिस्पेक्ट करके, लाइक ये लेवल को रिस्पेक्ट करने के बाद ही वो ऊपर गया हुआ है। साइडवेज था, नैरो रेंज में था। देखिए मैं मार्केट को कभी भी गलत नहीं समझता हूं, गलती हमेशा ट्रेडर की होती है। अब हमने 4 पॉइंट डिस्कशन की ट्रेडर्स। फोर्सफुल एंट्री जो सबसे बड़ी गलती है मेरी, उसके बाद हमने डिस्कस किया लेट एंट्री, उसके बाद पुअर मनी मैनेजमेंट, उसके बाद फोर्थ पॉइंट जो सबसे वर्स्ट थी इसके बाद वो था रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मेरा बिल्कुल भी पुअर साबित हो गया ट्रेड लेने के बाद। So these was were 4 important lesson learned, मैंने खुद सीखा कल के मेरे गलती से, कल के मेरे लॉस से। ट्रेडर्स ये वीडियो को जितनी बार आप चाहे रिवाइंड करके देखो, फॉरवर्ड रिवाइंड फॉरवर्ड करके देखो, 10 बार देखो और एक ये हैबिट बना लो अपनी, जिस दिन आपका लॉस होता है उस दिन कम से कम 4 से 5 इंपॉर्टेंट लेसन्स उसमें से आपने क्या सीखे एक नोटबुक में लिख के रखो और उसको रीड करो जब भी आप ट्रेडिंग करते हो। कल मेरे से ये मिस्टेक हुई थी, लास्ट वीक मेरे से यही गलतियां हुई थी, ये वीक में मैं इसको रिपीट नहीं करने वाला हूँ। सो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी सो डेफिनेटली वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर कीजिए। और ट्रेडर्स कल टीचर्स डे था, काफ़ी विशेस आए, thank you for everything. आपने कल इतने विशेस भेजे मुझे बहुत अच्छा लगा, thank you for everything. Just आपसे मैं एक रिटर्न में एक चीज़ मांगना चाहूँगा, अगर आप कर सकते हो तो डेफिनेटली मेरे लिए कीजिए वो। अगर आप मुझे कुछ मानते हो अपने लाइफ में as a mentor, indirect mentor, just आपको जो भी VP financial channel पे जो भी वीडियो आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, जिस पे ज़्यादा लेसन्स आपने लर्न किए हैं, वो वीडियो को आप डेफिनेटली शेयर कीजिए। जो भी कम्युनिकेशन, जो भी आपको आपका सोशल, आपका जहां पर भी साइट आपका है, लाइक फेसबुक, यूट्यूब, जो भी आपका है, जो भी आपका अवेयरनेस आप जहां पर भी फैलाते हो, व्हाट्सएप वगैरह हो गया, वहां पर ज़रूर कीजिए। एक मकसद बनाते हैं हम लोग, एक मोटिव बनाते हैं कि जो भी न्यू बिगिनर्स आते हैं या ऑलरेडी फंस चुके हैं मार्केट में, किसी ट्रैप्स में ना फंसे, सिंपल चीज़ों के ऊपर काम करें और उसमें से पैसा बनाएं। So thanks for watching, will see you in the next video.